नमश्कार दोस्तों स्वतंत्र कल्या के पंकार में मैं पीठी शुकला आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ और आज हम बात करेंगे जिस शक्सियत की उनका व्यक्तित्व किसी परीचे का मोहताज नहीं है उत्तर प्रदेश में जन्मे भारतिय पॉप और रोग गयक जिनकी शैली भारतिय लोग गीत से प्रभावी थे वो है हम सब के चहेते कैलाश खेर जिनका जन्म साथ जुलाई 1973 में गवा था कैलाश खेर को संगीत मानो विरासत में मिला था उनके पिता पंडित मेहर सेंग खेर पुजारी थे और अकसर घरों में होने वाले इविंट्स में ट्रदेशनल फोक सौंग डाया करते थे कैलाश ने बच्पन में पिता से ही संगीत की सिक्षा ली थी कैलाश जब 13 साल के थे तभी वे संगीत की बहतर सिक्षा लेने के लिए घरवालों से लड़कर दिल्ली आ गये थे यहां आकर उन्होंने संगीत की सिक्षा तो लेनी शुरू कर दी लेकिन साथ ही पैसे कमाने के लिए छोटा सा काम शुरू कर दिया इसके अलावा वो विदेशी लोगों को संगीत सिखा करके भी पैसे कमाया करते थे एक समय ऐसा भी आया था जब वो सिलसाइट करना चाहते थे हुआ यू कि दिल्ली में रहते हुए कैलाश ने अपने एक फैमिली प्रेंट के साथ एक्सकोर्ट का बिजनस शुरू कर दिया था इसी साल इन्हें इस कारोबार में इतना बड़ा घाटा हुआ जिसे वो अपनी सारी जमापुनजी गवा बैठे इस वक्त कैलाश इतने डिप्रेशन में चले गए थे कि वो जिन्दगी से तंग आकर सुइसाइट करना चाहते थे इस सबसे किसी तरह से निकलने के बाद कैलाश पैसे कमाने के लिए सिंगापूर और थाइलेंड चले गए वाद छे मैने रहने के बाद वो वापस भारत आ कि कोई भी बड़े से बड़ा संत उन्हें सुनकर जूरता था इसे कैलाश का खोया हुआ विश्वास वापस आया और वो मुंबई चले के मुंबई आने के बाद कैलाश ने काफी गरीबी में दिन गुजारे थे घर में नहीं बलकि वो चॉल में रहा करते थे उनके पास ए एक टूटी चपल पहन के 24 घंडे इस्टूडियो के चपकर लगाते रहते थे कि कोई उनकी आवास सुन ले और उन्हें गानी का एक मौका दे दे एक दिन राम संपत ने एक जिंगल गानी का मौका उन्हें मिला जिसके लिए उन्होंने 5,000 रुपए उस समय मिले कैलाश को बहुत जादा लगे उस समय वो 5,000 रुपए और इससे उनका कुछ दिन का खट्चा चल गया मौबई में कई सालों तक स्ट्रगल करनी के बाद फिल्म अंदास से उन्हें भेक मिला इस फिल्म में कैलाश ने रब्बा इश्क ना हुए गाना गया कैलाश की किसमत का तारा त अब से हिट गाना है कैलाश खेर अब तक 18 भाशाओं में गाना गा चुके हैं और 300 से अधिक गाने तो कैलाश ने सिर्फ बॉल्लीवुड के लिए गाये हैं कैलाश को अपने गीतों के लिए दर्जनों एवार्ड मिल चुके हैं कैलाश खेर ने कई खुबसूरत गाने या तू जो छूले प्यार से आराम से मर जाओं आजा चंदा पाहों में तुझ मेरी हिकम हो जाओं या एरी सखी मंगल गाओरी जैसे खुबसूरत गाने हमारे कैलाश खेरने काये हैं और आपको जरूर पसंद होंगे इनके गाने आपका कौल सा फेवरिट गाना है जो कैला जरूर बताएं इसके साथ ही आज किस नए उभरते वे सितारे से अब दू कभी हमें मिलाने जा रहे हैं यह देखने के लिए सीधा चलते हैं उनके पास और देखते हैं कि आज कौन सा नया सितारा हमारे सामने आनी जा रहा है तब तक मुझे यानि प्रिती शुक्ला को इज इसके लिए बहुत सारे कमेंट्स आते जा रहे हैं और लोग उसको बहुत पसंद कर रहे हैं तो इसके लिए मैं अपने दर्शकों की तरफ से आपको धन्यवाद देना चाहूंगा और अब तक हमने आपको बहुत से कलाकारों से मिलवाया है किसी इनी कलाकारों की घड़ी म आज मैं आपको एक छोटे कलाकार से मिलवाता हूं जो जिंकों मैं छोटा नवाप पहूंगा तो शाहिद बहुत अच्छा लगएगा छोटे नवाप लेकिन उनका जो कला है उनकी जो फंकारी वह छोटी ननी बहुत बड़े फंकार आज मेरे साथ में मौझूद है जिनसे मैं आपको बात करूंगा और उनके आपको कुछ गाने सुमौँगा और मुझे विश्वास हैं जिस तरह से आपने आज तक मेरे प्रोग्राम को प्रसंद किया है इस तरह से आप मेरे यूनित पुरी जी को अपन प्यार देंगे और बहुत सारे कमेंट्स और बहुत सारा प्यार की यूनित पुरी जी के लिए मैं बात कर रहा हूं एक छोटे से बच्चे की जो देखने में तो छोटा है लेकिन उसकी आवाज जमीन से लेके फलक तक इस वक्त सुनी जा रही है और बहुत सी लोगों की द जो गाने गार हैं यह कितनी उम्मच से आपकी क्या यह जाज रही है एक एक और यह जो आपने गाएं शुरू किया यह कब से शुरू किया है तो इसके लिए आप कहां से शिक्षा ले रहा है आप मुझे यह बताएं कि अपने पहले गाया किसी ना पुटी मोटीवेट किया किसी ना पूशा रहा है यह बहुत अच्छा जाते हो आप गाना गा सकते हैं मेरे बातों मुझे मुझे बचा शही मैं निसा बचाहा पसंगी था अचा किसे गाने आप ज्याद है, गाने पशंद रहते हैं इसे और को आट और अच प्लिके जो सिंगर चाहिँ, उनके बारे में या है वेनिया थारी पॉसंद्दी ने था खुख कूम सा गाना सबसे फेवरेट है आपका बिरसा गाना सा अब ही आप कुहन सा गाना सनाना सब आपको यह लेकर लेकंबे इस एक बार प्रफा गान सुना औरहुंख को यह लेकि बड़ खुख कर दाद़ है के पग गुंगरू बांध मेरा नाची थी के पग गुंगरू बांध मेरा नाची थी और हम नाची बिन खुंगरू के के पग गुंगरू बांध मेरा नाची थी वो तीर भला किस कांगा है जो तीर निशाने से चूके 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 रहे के पगग जरू बंग मेरा नाची थी बुजर्गों ने बुजर्गों ने फर्माया के पैरों में अपने खर्रे होते दिखलाओ फिर ये दमाना तुमाना है समाने के सुर्टाल के साथ चलते चले जाओ फिर हर तराना तुमारा तुमारा है अरे तो लो भईया हम अपने पैरों के उगर खर्रे हो गई और भी लाली है चाल तबाली काता तुम तले हुझ लिया ये जहां देख पर देख पर अपनी चाल त बाली के बाली का पजबा है का पजबबंगरू के बगगंगरु मान मेरा नाची थे के बगगंगरु मान मेरा नाची थे हर हम नाची बिन गुगरु के के बगगंगरु मान मेरा नाची थे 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 जो थे बिशा मेरे चूके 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 रे के बगगंगरु मान मेरा नाची थे कार गुम बादर लुवा नरी लाज कर दिद्यू внाज करें जीलो कि चैनल को बखें से दिद्यतके टाया यंदकी दिद्यू जाओ मंजोड़ सा मेर को गुम लुकज दीं साबी मेंसे दीर से दॉद्यू जाओ मोंजोड ख़ुम दीर लग लगाwyn जीलू प्रोप पूरा अपिडे़्टुरा प्रोंग रज़ंद प्रोंग फ्रोंग प्रोंगी इन्फ पूर्डरीज प्रोंग्र झाल तो जो गारत कुरम तो गयां, तो गारत कुरम जर्ट गारत कुर्ट जो गई त। Κो करनी करनी को गई त। मेरे सब रह किरानी को गया के त। अंग्यों अंद कॉप गई त। पिती जाए हें त। इस बीस सब गई त। चल्लिया दू जल्या कद immortal पूच्छ रही है पूच्छ रही है का नगमा है मौजो की रवानी है जिन्दगिया कुछ भी नहीं तेरी मेरी कहानी है अपना तो जमाने में बस इतना फसाना है खुछ हम भी दिवाने है खुछ दिल भी दिवाना है तो यह थे योनित पुरी जिनको आपने सुना पूत के पाउं पालने में नजर आते हैं मैं कह सकता हूं इस बात को इस आठ साल की उमर में इस बच्चे ने जो भी गाना सुना या जो टैलेंट है वो काबिले तारीफ है और मैं इस बच्चे को सुतन परवात की जरफ से बहुत बहुत शुप कामना ही देता हूं और मैं उमीद करता हूं कि आने वाले समय में ये बच्चा आसमान में गईगी का एक सितारा बनके चमकेगा अब मैं आपकी मुलाकात करवाता हूं यूनित पूरी के पापा अंशु पूरी जी से क्योंकि घर में सिंगिंग का एक माहूल है वो भी बहुत अच्छे गाने काते हैं तो मैंने सोचा आप लोगों को उनकी आवाज भी सुनाई है इस समय मेरे साथ में हैं और ये मौका मैं छोड़ना नहीं चाहता हूं मेरे जर्शकों को एक अच्छी आवाज और सुनने को मिलेगे तो एंचुई मैं आप से रिक्वेस्ट करूँगा कि अपना जो सबसे हो गया है प्यार क्या करें बोलो तो जी बोलो तो मर जाए हमको तुम से हो गया है प्यार क्या करें आपके आवास तो बहुत अच्छी है और आपने यह कब से शुरू किया आपना जो सिंगिंग का प्रोफेशन था या आप जो गाने का शौक आप तो कहारे लेगा देखिए मेरा बेटा गाता है और ऐसे ही उसको उसके बाप से जो चीजे मिली मुझको भी मेरे पिता जी से ज आप ग्रामोफोन ही चलते थे उस समय, और मैं पिता जी को अगर मुनाते सुनता था और ग्रामोफोन पर गाने सुनता था, दीरे दीरे जो है मुझे इतना ज्यादा गानों का शौक हुआ ज़नून हुआ सुनने का, कि मुझे सारे गाने मेरी अधास बहुत कम जोरा मैं जाने और फिर मुझे गजलों का सौख हुआ तक जी सिंग में इस पहुत सी गजले सव्याद हैं और दीरे-दीरे क्या हुआ कि लखीमपुर में कई करने के लिए गया था लेकिन मुझे वहां पर जो है मेरे नालेश को देखते हुए उन्हों मुझे जज की भूमका दी और ऐसे दीरे-दीरे करके में लखीमपुर में बहुत से म्यूजिकल प्रोग्राम में लगबक 10-12 साल तक का जज की भूमकाई निभाई हैं और मैंने सब्सक्राइब करें लिए और मेरे बच्चे को उन्होंने जिस तरीके से निखा रहा है वह आज आप लोग के सामने है कि वह लखीमपुर के बहुत से प्रोग्रामों में उसने जो है पार्डिसिवेट करा और पस्ट भी आया है और उसने आज शहर में उसका नाम है और एक बबाब के लिए इससे अधा खुशी की क्या बात होगी कि आज मुझे लो में यूनित का पापा के नाम से समोधित करते हैं और लोग मोबाइलों में जो नंबर करते हैं वो यूनित के पापा के नाम से करते हैं ये पिता के लिए बहुत ही गर्व की बात और मुझे बड़ा अच्छा लगता है और आप लोग का आशिरवाद और प्यार अगर इसी तरीके से बना रहेगा तो जल्द ही यूनि सबसे देखने वाली बात यह है कि बच्चों को अगर माता-पिता का सपोर्ट है माता-पिता का पूरा सयोग है तो वह बच्चा अपने मुकाम को अपनी मंजिल को आसानी से पहुंच जाता है इसके साथ ही मैं आपको बहुत-बहुत धन्यवाद बोलूंगा और मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत शुपकामना है । धन्यवाद मैं यह स्वतंत्र प्रवाद जी जो आपका चैनल है मैं इसको जो है जो मेरे बेटे को जो रिप्रेजेंट करा है आपने मैं इसके लिए जो है आपके निशनल का बहुत-बहुत आभारी हूं और मैं उसे जह दो दो कि एका हैं जहीद जहीं कि एका हुआए जहाँ गार्णा़ की जहाँ है कीजित करें टाद कीजिए्ड़ करेंगी झाले हंदा जहीं हैं LOC